नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम पहुंच चुके हैं पटना का गोलघर है। यहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग जो है घूमने के लिए आते हैं और ये देखिए गोलघर में क्या क्या है, क्या देखने के लिए आते हैं, वो सारे चीज़ इस वीडियो में कवर करेंगे। बस आप लोग वीडियो में बने रहिए। आज हमारे साथ हैं हमारे बड़े भाई और दीपू जी हैं और कैमरामैन संजीव। तो चलिए आज हम लोग घूमते हैं गोलघर और गोलघर में क्या क्या चीज़ है दिखाने वाले, यूनिक क्या क्या चीज़ है, वो सारे चीज़ आप लोग को इस वीडियो में कवर करेंगे।
तो अभी हम लोग गोलघर के अंदर आ चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग खूबसूरत पार्क भी है और यहाँ पे आप लोग अपना टाइम आकर बिता सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। उसके बाद गोलघर भी घूम सकते हैं। ये देखिए, जो सामने देख रहे हैं ये गोलघर है और गोलघर का गेट अभी बंद है।
Patna का golghar, पटना का गोलघर का नाम बहुत बार आप लोग सुने होंगे, तो आज पटना का गोलघर आप लोग को देखने को मिलेगा इस वीडियो में। पटना का गोलघर किस लिए बना था और क्यों बना था, वो सारे चीज़ के बारे में हम बात करने वाले हैं। सारे चीज़ के बारे में आप लोग को जानकारी देने वाले हैं। बस आप लोग वीडियो में बने रहें। पटना का गोलघर का गेट कभी खुलता नहीं है, हमेशा ये बंद रहता है। पटना का गोलघर में कोई पिलर नहीं है और उनतीस मीटर का ये गोलघर बनकर तैयार है। और गोलघर के चारों तरफ से सीढ़ी है, ऊपर आकार तक आप जा सकते हैं सीढ़ी के माध्यम से और पूरे पटना का व्यू आप लोग देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि पटना का गोलघर किस लिए बनाया गया था। तो दोस्तों ये गोडाउन के लिए बनाया गया था, जिसमें कि गेहूं और धान को रखने के लिए कि काफ़ी इसमें गेहूं और धान स्टॉक रहे। उसके साथ जो है काफ़ी दिन तक ये खाली पड़ा रहा। फिर जो है सरकार की नज़र पड़ी तो यहाँ गोलघर के साथ साथ पार्क का निर्माण किया गया और जो है इस टाइम गोलघर पूरे दुनिया में फेमस है और काफ़ी दूर दूर से लोग जो है पटना का गोलघर देखने के लिए आते हैं, घूमने के लिए आते हैं, एंजॉय करने के लिए आते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग पटना का गोलघर घूमने के लिए आते हैं तो मात्र दस रुपये इसका टिकट है। दस रुपये का टिकट लेके आप लोग पूरे पटना का गोलघर घूम सकते हैं। गोलघर की सीढ़ियों की बात किया जाए तो सीढ़ियों से आप लास्ट तक जा सकते हैं। फिलहाल कुछ दिन के लिए बंद रहता है, कुछ दिन के लिए चालू रहता है। तो जब चालू रहेगा तो आप लोग जा सकते हैं, चालू नहीं रहेगा तो आप लोग नीचे से ही गोलघर देख सकते हैं। अगर आप लोग गोलघर आने को सोच रहे हैं, गोलघर घूमने को लिए सोच रहे हैं तो शाम के टाइम आइए, क्योंकि शाम के टाइम यहाँ पे बहुत अच्छा लाइट जलता है। लाइट का डेकोरेशन किया गया है जो काफ़ी खूबसूरत जो है गोलघर को बना देता है। यहाँ पे देखिए सीढ़ी जैसा बना है बैठने के लिए आप लोगों को लिए और घूमने के लिए, और बहुत अच्छा पार्क है जो आप लोग यहाँ पे आके एंजॉय कर सकते हैं, घूम सकते हैं। खाने पीने वाला भी चीज़ बाहर मिल जाता है तो लाके खा पी सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को पटना का गोलघर का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अभी तक हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।